Hello everyone, welcome back to Avi double zero आठ। अपने साथ रहने वाली है यार Electric XUV 400। अब XUV 400 के अंदर ना आपको कुछ चीज़ें चेंज देखने को मिलेंगी और वो जो कुछ है ना वो बहुत अच्छी हो जाती हैं। जैसे कि इसके अंदर आपको अंदर बड़ी टच स्क्रीन मिल जाएगी, बड़ी इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिल जाएगा इसके अंदर, तो वो एक अच्छी चीज़ हो जाती है। तो मैं आपको सबसे पहले ये बता देता हूँ कि इस गाड़ी के अंदर बेसिकली कितने वेरिएंट्स मिल जाते हैं। तो दो आते हैं, एक आएगा EC और एक आएगा EL। दोनों के अंदर आपको जो बैटरी पैक्स मिलेंगे, जो EC है ना वो बेस वेरिएंट है, उसके अंदर आपको बैटरी पैक मिल जाएगा 34.5 किलोवाट का, और जो EL उसके अंदर आपको मिल जाएगा 39.4 किलोवाट का बैटरी पैक। अपने साथ जो वेरिएंट रहने वाला है ना ये टॉप वेरिएंट है। इस टॉप वेरिएंट के अंदर ही बहुत कुछ अच्छा मिलने वाला है। तो ये आपको 39.4 किलोवाट बैटरी के साथ मिलेगा और इसकी Range हो जाती है 456 किलोमीटर। ये आपकी जो Range है ना ये भाई वो है जो कंपनी अपने पैरामीटर्स पे चेक करती है, लेकिन आप ये मान के चलो कि लगभग लगभग साढ़े तीन सौ किलोमीटर के आसपास ये आपको रियल टाइम में देगी, क्योंकि भाई इसके अंदर तीन मोड्स भी आते हैं। तो तीन मोड वो ऐसे हो गए कि फन, फास्ट, फियरलेस। फियरलेस तो वो हो गया कि उस पर ना Range कम हो ही जानी है, तो वो एक डिफरेंट चीज़ है। चलो है ना, अभी अंदर चलेंगे उस बारे में बात करेंगे। तो जो मैंने एक्चुअल Range बताई है ना, आप उतनी मान के चलो इसके अंदर। अब बात करते हैं कि इसके अंदर जो मोटर है वो कितनी पावर प्रोड्यूस कर देती है। 148 bhp की पावर और 310 Nm का टॉर्क। Electric मोटर के अंदर ना टॉर्क आपको ज़्यादा ही देखने को मिलता है भाई। तो मतलब गाड़ी बहुत ही टॉर्की हो जाती है, बहुत ही फन लविंग हो जाती है, बहुत ही मज़ा आता है, कुल मिला के कहने की ये बात है। अब आप लोग कहोगे कि भाई ये गाड़ी की बातें हो गई हैं, प्राइसिंग्स कितनी है। तो ये टॉप वेरिएंट जो आपको कॉस्ट करेगा 17.69 लाख रुपीज़ एक्स शोरूम कॉस्ट करेगा। बाकी मैंने नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर डाला है, आप कांटेक्ट कर लेना इसके रिगार्डिंग अगर कोई बात भी हो। अपने साथ आज वाइट कलर है, EL वेरिएंट है। अब एक बार इसका ओवरऑल interior देख लेते हैं और एक्सटीरियर देख लेते हैं। शुरुआत एक्सटीरियर से ही करेंगे। ये कुछ रहेगा इस गाड़ी का एक्सटीरियर। यहाँ से आप नोटिस करो कि ब्रॉन्ज ना आपको इस तरीके से ये इंसर्ट्स मिल जाएंगे। कहीं ना कहीं ना वाइट कलर के ऊपर ये आपको एक अलग ही कंट्रास्ट दे रहे हैं। नीचे सिल्वर स्किड प्लेट है। इसकी जो ग्रिल है ना वो बेसिकली पूरी क्लोज कर रखी है और इन इंसर्ट्स की वजह से काफ़ी अच्छी लग रही है। यहाँ पे अब आ जाओ लाइट के सेटअप पे, तो इधर आपको ये हेलोजन का सेटअप मिलेगा, इधर प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स, इधर इंडिकेटर्स मिल जाएंगे और नीचे की तरफ आपको फॉग लैम्प्स मिल जाएंगे। और ये इंसर्ट्स ओवरऑल लुक को काफ़ी अच्छा कर दे रहे हैं। और इसके अंदर है भाई आपकी मोटर, जो मोटर मैंने आपको बताई है कि लगभग 310 एनएम का टॉर्क प्रोड्यूस करेगी। अब आते हैं इसके साइड प्रोफाइल पे, तो ये रहेगा इस गाड़ी का कुछ साइड प्रोफाइल। साइड में आप नोटिस करो ये एलॉय व्हील, यहाँ पे आपको अपोलो का टायर मिलता है, फ्रंट में डिस्क ब्रेक है और ये एप्ट्रा क्रॉस का टायर रहने वाला है 205/65 R16 प्रोफाइल के साथ। अब फ्रंट में तो डिस्क ब्रेक है ही है, जब आप पीछे देखोगे ना तो यहाँ पे भी डिस्क ब्रेक मिलेंगे आपको। बाकी पूरी प्रॉपर क्लैडिंग मिल जाती है आपको।
और क्लैडिंग पे भी ना आपको ये ब्रॉन्ज इंसर्ट्स देखने के लिए मिलेंगे। लुक आप मुझे ज़रूर बताना कमेंट करके कि आपको कैसा लग रहा है। ओ की बात करोगे तो इस पर आपको यहाँ पे इंडिकेटर्स मिल जाएंगे, ये ग्लोसी ब्लैक हो जाता है। अब भाई डोर हैंडल पे आप नोटिस करोगे तो यहाँ पे रिक्वेस्ट सेंसर है आपको। जो बी पिलर है वो ब्लैकआउट है, ऊपर आपको रूफ रेल्स मिलती हैं और शार्क फिन एंटेना। ये एक स्पॉइलर है। ये कुछ रहेगा इसका रियर का लुक। यहाँ पे आपको XUV 400 की बैजिंग मिल जाएगी, एलईडी लाइट का सेटअप है, इसमें डिफोगर्स, वाइपर ये सब देखने के लिए मिलेंगे। नीचे आपको जो बम्पर है ना उस पर आपको स्किड प्लेट मिल जाएगी और दो पार्किंग सेंसर्स मिल जाएंगे। यहाँ पे रिफ्लेक्टर्स दे रखे हैं, यहाँ पे आपको कैमरा मिल जाएगा। ईवी की जो बैजिंग है वो आपको यहाँ देखने के लिए मिलेगी। स्पेस की बात करेंगे तो भाई सिंपली इसको खोल लो, 378 लीटर का बूट स्पेस है इसके अंदर। इसके अंदर आपको दो चार्जर देखने के लिए मिलेंगे, एक जो नॉर्मल चार्जर आता है 3.3 किलो वाट का और एक 7.2 किलो वाट का। ये फास्ट चार्जर है। ये आपकी गाड़ी जो है लगभग लगभग साढ़े छः घंटे में फुल चार्ज कर देगा और 3.3 वाला जो है वो चार्ज करेगा लगभग 12 घंटे में। यहाँ पे शेल्फ नहीं दे रखी है। इधर की तरफ आपको ये लाइट मिल जाएगी और ये है वो चार्जर, इसके अंदर आपको देखने के लिए मिलेगा। यहाँ पे ये है जो चार्जर है, ये घर पे इंस्टॉल होता है और इसके लिए मिनिमम 6 किलो वाट का कनेक्शन चाहिए। 60-40 स्प्लिट सीट्स हैं, तीन एडजस्टेबल हेडरेस्ट हैं, थ्री पॉइंट सीट बेल्ट्स हैं। नॉर्मली फ्यूल टैंक कहाँ होता है, पीछे की तरफ होता है, इसके अंदर यहाँ पे आगे की तरफ दे रखा है। यहाँ से आप अपना इसको चार्ज कर सकते हो। यहाँ से भाई नॉर्मली चार्ज होएगा और इसको भी निकाल दोगे तो फास्ट चार्ज हो जाएगा ये। ये है कुछ इसकी रियर की ट्रिम। यहाँ पे आपको ग्लोसी ब्लैक पूरा पैनल मिल रहा है। विंडो का स्विच हो गया, ऑल फोर पावर विंडोज, नीचे बोतल की प्लेसमेंट, इधर आपको क्रोम के अंदर हैंडल, स्पीकर मिल जाएगा। और सीट्स देखो आप, काफ़ी कुशनिंग वाली सीट्स हैं ये, पूरी लेदर के अंदर हैं। यहाँ पे आप नोटिस करो three point seat belt, centre में आपको आर्म रेस्ट है, ये बेसिकली हेड रेस्ट है। और यहाँ पे जो स्पेस है वो भी काफ़ी अच्छा है। पीछे आपको रियर एसी वेंट्स मिलते हैं। इधर आपको पॉकेट है, टाइप सी का चार्जर हो गया और एक ट्वेल्व वोल्ट का भी दे रखा है, जो एक अच्छी चीज़ हो जाती है। स्पेस में कोई कमी नहीं है। यहाँ पे आपको मैगजीन होल्डर है दोनों ही तरफ और ये पीछे हार्ड प्लास्टिक है। बाकी स्पेस यहाँ पे आपको डिसेंट ही मिलेगा। अब फ्रंट में लेके चलता हूँ, वहीं असली जन्नत है। ये आपको की मिल जाएगी, दोनों ही आपको स्मार्ट की मिलेंगी, लेकिन फ्लिप की रहेंगी ये इस तरीके से। लॉक अनलॉक का बटन है, यहाँ से आपका बूट रिलीज हो जाएगा सेंटर वाले से। तो अब अंदर चलते हैं भाई। ये कुछ रहेगी इसकी ट्रिम। यहाँ पे भी आप नोटिस करोगे तो भाई सारे पावर विंडो के स्विच हो गए। ये आपका ऑटो अप एंड डाउन के साथ है, ठीक है। ये सारे बटन्स हो गए, ओ आर वी एम के कंट्रोल्स, ये हैंडल हो गया, क्रोम का हो गया, ट्विटर हो गया। नीचे दो बोतल रख सकते हो आराम से। यहाँ पडल लैंप है, और ये सीट्स हैं जो आपकी हाइट एडजस्टिंग रहेंगी, रिक्लाइन हो जाएंगी, मैनुअली एडजस्टेबल हैं, आगे पीछे भी कर सकते हो। लेदर की सीट्स हैं और यहाँ पे भी ब्रॉन्ज आपको यहाँ पे स्टिचिंग देखने के लिए मिलेगी। इधर आपको परफोरेशन है। इस वेरिएंट में आपको छः एयर बैग्स मिलेंगे, यहाँ पे ऊपर और आगे फ्रंट में हो जाएंगे। इधर ट्रैक्शन ऑन ऑफ हो जाएगा। मोस्ट अवेटेड अपडेट जो इस गाड़ी के अंदर हुआ है वो है, एक तो यहाँ पे ये आपको कम्प्लीटली इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिल रहा है डिजिटल। दूसरा ये वाला इतनी बड़ी आपको टच स्क्रीन मिल रही है, ये आपको 10.25 इंच की मिलेगी और ये भी आपको 10.25 इंच का मिलेगा। टायर प्रेशर मॉनिटरिंग सिस्टम मिल जाएगा। इधर आप नोटिस करोगे स्पीडोमीटर हो जाएगा और यहाँ पे आपका ड्राइव मोड, पावर, कितनी चार्ज है, वो सब चीज़ मिल जाएंगी। फिलहाल फन के अंदर ये एक्टिवेटेड है, जैसे मैंने आपको तीन ड्राइव मोड बताए थे। यहाँ पे आपके ड्राइव मोड्स का ये बटन दे रखा है, इसको आप फन, फास्ट, ठीक है, ये एक्टिवेटेड हो गया। और इसके बाद आपका हो गया फियरलेस। फियरलेस का मतलब तो आप समझ ही लो, झंडा भी यहाँ पे रेसिंग वाला लग रहा है और इसमें ही सबसे Range ज़्यादा कम आएगी। और फन को आप ये समझ लो, यहाँ पे सिटी टाइप्स बन रहा है कि ये आपका सिटी ड्राइव के लिए है। बाकी टायर प्रेशर हो गया, सिक्स एयर बैग्स हो गए, इस तरह के safety features हो गए। यहाँ पे ये फिनिशेज। और अब आते हैं इस पे, ये मोस्ट अवेटेड है। पहले आपको वो सिंपल सा आया करता था, लेकिन काफ़ी अच्छा कर दिया है। इसके अंदर एड्रीनॉक्स भी है, दैट मीन्स अपने फ़ोन से कनेक्ट करके आप बहुत सारी चीज़ें अपने फ़ोन से ही कनेक्ट कर सकते हो, ऑपरेट कर सकते हो बेसिकली, है ना। इसकी सारी स्टैट्स आ जाएंगी। ये 41% चार्ज है बैटरी, ये आपको शो कर रही है। और 41% में ये आपका फन मोड में 124 की Range दिखा रहा है। बाकी इसके अंदर कितना कंजप्शन हो रहा है, एनर्जी कितनी कंज्यूम हो रही है, टोटल कितनी चल चुकी है, इस तरह की चीज़ें। और यहाँ पे चार्ज से रिलेटेड चीज़ें आ जाएंगी। बाकी बैक कर दो, ये आपका रेडियो हो गया जो आजकल कोई सुनता ही नहीं है। यहाँ पे आपका म्यूज़िक हो गया, एंड्रॉइड ऑटो, एप्पल कारप्ले वगैरह सब कनेक्ट कर सकते हो इसके अंदर। ये सारे कनेक्शन हो गए। यहाँ पे आपको फोर, बेसिकली फोर उसमें डिवाइडेड है। ये वाईफाई भी है, दैट मीन्स वायरलेस, आप इसमें एंड्रॉइड ऑटो, एप्पल कारप्ले चला सकते हो। ये आपकी सारी सेटिंग्स हो गई, जनरल डिस्प्ले से रिलेटेड हो गई, ऑडियो, फ़ोन, इधर आपकी व्हीकल से रिलेटेड हो गई, ठीक है। डीआरएल वगैरह जो है ना, उसको आप ऑन ऑफ कर सकते हो, तो ये सब इसके अंदर मिल जाएगा। यहाँ पे सारे बटन्स हैं, इधर भाई पूरा ये सिस्टम है, ड्राइव मोड्स हो गए। ये वाला पैनल को थोड़ा चेंज करा गया है, ये ऑटोमेटिक एसी की यूनिट है इसके अंदर। और यहाँ पे भी देखो ये इंसर्ट्स, ये अच्छे लग रहे हैं। इंजन स्टार्ट स्टॉप बटन है <laughs> बेसिकली, इसको एक बार ही दबाना है और गाड़ी आपकी चल पड़ेगी। ये आपका E C V T gear box हो गया। जैसे कि पता है इलेक्ट्रिक कार के में सिर्फ आपको इस तरह का ही मिलता है। वायरलेस चार्जर, और यहाँ पे आपको दो सॉकेट मिलेंगे टाइप ए के। इधर ये चीज़ चेंज करी गई है जो अच्छी लग रही है। सॉफ्ट क्लोजिंग के साथ इसका ग्लव बॉक्स है, डेप्थ भी काफ़ी अच्छी है इसकी।
बाकी ऊपर नोटिस करोगे तो भाई यहाँ पे आपको वाइजर है, ये आपको माइक हो जाएगा, इधर ये पैनल है, सनग्लास होल्डर और भाई डे नाइट IRVM, ठीक है, और रेन सेंसिंग वाइपर भी है इसके अंदर। इधर आपको मिल जाएगा एक मिरर, ठीक है, ऊपर आपको लाइट मिल जाएगी और बहुत ही चहेती चीज़ जो है सनरूफ, इसके अंदर आपको सनरूफ देखने के लिए भी मिलेगी। इसको यहाँ से ऑपरेट कर सकते हो, सनग्लास होल्डर भी है बीच वाले पैनल में, और बाकी ये इसका ब्लाइंड हो गया। पीछे की जो लाइट्स हैं ये आपकी हेलोजन के अंदर हैं। अब बात करते हैं इसमें क्या safety features मिल जाते हैं। तो यार सिक्स एयरबैग्स, ESP, सबसे मेन सिक्स एयरबैग्स ये, क्योंकि नीचे वाले वेरिएंट में सिक्स नहीं मिलने के, ट्रैक्शन रिलेटेड हो गए कंट्रोल्स, और सबसे मेन और सबसे अच्छी चीज़ जो है ना, वो जो इसका interior अपडेट हुआ है वो चीज़ अच्छी है। आप लोगों ने देखा ही है कितना प्यारा लग रहा है, है ना। और एक चीज़ और दिखाता हूँ मैं आपको, यहाँ पे जो स्टीयरिंग व्हील है लेदर रैप्ड है, और इसके एडजस्टमेंट्स की बात करोगे ना तो ये आपका हाइट है, ये सिर्फ आपको हाइट एडजस्टमेंट्स के साथ ही मिल रहा है। सारे इधर आपको कंट्रोल्स मिल रहे हैं, और ये ग्लोसी ब्लैक है, क्रूज कंट्रोल भी है इसके अंदर, और ये ईवी है ना तो यहाँ पे आपको ब्लू लाइंस मिल रही हैं, और स्टिचिंग पे भी इस तरीके से कुछ आपको थ्रेडिंग वगैरह मिल जाएगी। लेदर काफ़ी अच्छी क्वालिटी का है ऑब्वियसली। तो ये सब चीज़ें हैं। मोटर की मैंने आपको पावर बताई दी है कि कितना कुछ प्रोड्यूस करती है। तो भाई ये है आपके सामने नई वाली ईवी। आप लोग मुझे कमेंट करके बताना कैसी लगी, अच्छी लगी तो like and share and subscribe करना। और चाबी भी देख लो, चाबी में यहाँ पे ब्रॉन्ज मिल जाएगा पीछे की तरफ भी, ठीक है। चलो मिलते हैं दूसरी वीडियो में, बाय बाय, टेक केयर।